हेलो दोस्तों, आप सभी को हमारे इस वीडियो में बहुत बहुत स्वागत है। दोस्तों मैं शिवम अपने YouTube channel captain shivam पे स्वागत करता हूं। दोस्तों आज इस वीडियो के अंदर हम आपको बताएंगे कि अगर आप अपने माइक को अपने मोबाइल से कनेक्ट नहीं कर पा रहे हैं तो आप उसे कैसे कनेक्ट करेंगे। हाँ दोस्तों, इस वीडियो को थोड़ा सा भी स्किप मत करना, नहीं तो आपको नहीं पता चलेगा कि बोया m1 का mic मोबाइल से कैसे कनेक्ट करते हैं। हाँ दोस्तों, स्मार्टफोन से आप भी कनेक्ट कर सकते हैं। उसके लिए, इसके लिए दोस्तों आपका मोबाइल किसी भी कंपनी का हो उससे आपको कुछ नहीं मतलब, आपके किसी भी कंपनी का मोबाइल हो आप कनेक्ट कर सकते हैं बोया m1 का mic अपने मोबाइल से। तो इसके लिए आपको करना क्या पड़ेगा दोस्तों, वैसे मैं आपके लिए बता दूं, अगर आप कोई भी वीडियो आप अपने मोबाइल के ओरिजिनल कैमरे से रिकॉर्ड करते हैं, यानी कि जब आप अपने अपना मोबाइल लिया होगा उस वाले कैमरे से अगर आप वीडियो रिकॉर्ड करेंगे तो दोस्तों वहां पर ये बोया m1 का mic काम नहीं करता है। दोस्तों कैसे काम करेगा अगर हम वीडियो रिकॉर्ड करना चाहें तो दोस्तों ये mic कैसे काम करेगा, तो इसी के लिए मैं आपको बताऊंगा दो ऐसी एप्लीकेशन जिसमें ये बोया m1 का mic काम करेगा और आपके लिए भी काम करेगा। और दोस्तों वहां से आप अच्छी से अच्छी क्वालिटी में वीडियो रिकॉर्ड कर सकते हैं और दोस्तों वहां से कॉमेडियन वीडियो भी शूट कर सकते हैं। तो बहुत ही वहां पे अच्छी क्वालिटी मिलेगी। तो दोस्तों मैं चलो बता देता हूं कि आखिरकार वो दो एप्लीकेशन कौन सी हैं जिनमें दोस्तों बोया m1 का mic काम करता है और अपना वीडियो वहां से रिकॉर्ड कर सकते हैं। तो चलो दोस्तों वीडियो कर लेते हैं स्टार्ट और जान लेते हैं उन दो एप्लीकेशन के बारे में। तो दोस्तों वीडियो को स्टार्ट करने से पहले अभी तक वीडियो को लाइक नहीं किए हैं तो वीडियो कर दीजिए लाइक। यहाँ से आपको वीडियो कर देना है लाइक। लाइक करने के बाद आपको वीडियो के नीचे रेड कलर का बटन मिलेगा, आप उस पर टच करके चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। दोस्तों यहाँ सब्सक्राइब करने के बाद आपको यहाँ से बेल आइकन पे प्रेस करना है। प्रेस करने के बाद आपको ऑल पे क्लिक कर लेना है। इतना काम करने के बाद ये वीडियो आपको जैसा लगे हमें कमेंट करके जरूर बताना। अगर आपको problem कोई आती है तब भी आप कमेंट करके हमसे पूछ सकते हैं। तो चलो दोस्तों वीडियो कर लेते हैं स्टार्ट और उन दो एप्लीकेशन के बारे में जान लेते हैं। दोस्तों सबको तो दोस्तों सबसे पहले मैं उन दो एप्लीकेशन का आपको नाम बता दूं कि उन दोनों एप्लीकेशनों का नाम क्या है। और दोस्तों मैं उन दोनों एप्लीकेशनों की लिंक वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, आप वहां से भी डाउनलोड कर सकते हैं या आप अपने प्ले स्टोर से भी डाउनलोड कर सकते हैं। तो दोस्तों चलो जान लेते हैं उन एप्लीकेशन के बारे में। तो दोस्तों सबसे पहले मैं आपको बता दूं, सबसे फर्स्ट नंबर है एप्लीकेशन, उस एप्लीकेशन का नाम है open camera और सेकेंड वाले एप्लीकेशन का नाम है कैमरा एम एक्स। दोस्तों ये दोनों कैम तो दोस्तों ये दोनों एप्लीकेशन आपको प्ले स्टोर पर मिल जाएंगे, फ्री में आप इन्हें डाउनलोड कर सकते हैं। तो दोस्तों मैं आपको एक की एक एप्लीकेशन की सेटिंग बताऊंगा, वैसे ही आपको सेकंड वाले में भी करना है। तो दोस्तों मैं आपको open camera की सेटिंग बता देता हूं कैसे क्या करना है और अपने mic को कैसे कनेक्ट करना है। तो सबसे पहले आपको अपना वो कैमरा ओपन करना है। जैसे आप अपना कैमरा ओपन करोगे, ओपन करने के बाद अब आपको यहाँ से मिलेगा सेटिंग का आइकन। जैसे आप यहाँ पे देख सकते हैं, यहाँ पे मिलेगा आपको सेटिंग का आइकन, आप उस पर क्लिक कर दीजिए। उस पर क्लिक करने के बाद दोस्तों अब आपको नीचे चले आना है। नीचे आने के बाद आपको यहाँ से वीडियो सेटिंग का ऑप्शन मिलेगा। जैसे आप वीडियो के सेटिंग वाले ऑप्शन पे क्लिक करोगे, क्लिक करने के बाद आपको यहाँ से नीचे के स्क्रॉल डाउन करके चले आना है। मैं आपको बता दूं नीचे आपको नीचे चले आना है। नीचे आने के बाद आपको यहाँ से मिलेगा ऑडियो सिक्योर का ऑप्शन, तो आप इस पर क्लिक कर दीजिए। इस पर क्लिक करने के बाद दोस्तों आपके कैमरे में यहाँ पर सबसे ऊपर वाले में टिक लगा होगा, पर दोस्तों हमारे में देख रहे होंगे, हमारे में सबसे नीचे से दूसरे वाले में टिक लगा हुआ है, तो आपको भी इसी में टिक लगा लेना है, यानी कि आपके मोबाइल में यहाँ पे टिक लगा होगा, पहले वाले पे आपको यहाँ से नीचे से दूसरे वाले में टिक लगा लेना है ऑप्टिमाइज फॉर वॉइस वाले ऑप्शन में। तो आप देख सकते हैं यहाँ से इसमें टिक लगा लेना है। उसके बाद दोस्तों जब बस दोस्तों इतनी सेटिंग करने के बाद आप यहाँ से कोई भी वीडियो आप रिकॉर्ड करोगे तो आपके बोया m1 mic के कनेक्टिंग में ही रिकॉर्ड होगा, यानी कि आपकी वॉइस बोया m1 mic से ही रिकॉर्ड होगी। बस दोस्तों यहीं से आपको वीडियो रिकॉर्ड करना है, तभी आपका बोया का m1 mic काम करेगा। अगर दोस्तों आप अपने मोबाइल के ओरिजिनल कैमरे से, यानी कि जब मोबाइल आपने लिया था उस वाले कैमरे से अगर रिकॉर्ड करोगे तो आपकी वॉइस नहीं काम करेगी। तो दोस्तों मैं यहीं से वीडियो रिकॉर्ड करता हूं, आप भी यहीं से कर सकते हैं। दोस्तों बात कर लेते हैं दूसरे एप्लीकेशन के बारे में। उस एप्लीकेशन का नाम है कैमरा एम एक्स। दोस्तों उसी उस वाले भी एप्लीकेशन में आपको यही करना है, जाना है सेटिंग में। सेटिंग में जाने के बाद आपको यहीं से ऑडियो सिक्योर का ऑप्शन ओपन कर लेना है और उसमें आपको वही सेटिंग कर देना है, उसमें भी आपको यही करना है। बस दोस्तों वहां से भी आप वीडियो रिकॉर्ड कर सकते हैं। बस दोस्तों अब मैं आपको बता दूं कि इन दोनों एप्लीकेशन में अंतर क्या है। इनमें अंतर यही है कि अगर आप open camera से वीडियो रिकॉर्ड करोगे तो दोस्तों यहाँ पे आपको फुल एचडी में रिकॉर्ड होगा वीडियो। अगर आप कैमरा एमएक्स से आप वीडियो रिकॉर्ड करोगे तो वहाँ से आपको 1080 क्वालिटी में भी वीडियो रिकॉर्ड कर सकते हो और 720 भी क्वालिटी में रिकॉर्ड कर सकते हो। तो इसके लिए आपको अपने हिसाब से चूज कर लेना है, जिसमें आपको वीडियो रिकॉर्ड करना है उस एप्लीकेशन को आप यूज कर सकते हो। तो दोस्तों मैं आशा करता हूं कि इस वीडियो में आपको सोल्यूशन मिल गया होगा कि बोया का m1 mic कैसे कनेक्ट करते हैं अपने वीडियो बनाने के लिए। तो दोस्तों मैं आशा करता हूं ये वीडियो आपको बहुत ही पसंद आई होगी। वीडियो पसंद आई है तो वीडियो को लाइक करें और चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन जरूर दबाएं। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, इस वीडियो के लिए इतना ही। जय हिंद, जय भारत।